नमस्कार दोस्तों एक बारा सभी का फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल डियर गुरुजी पर तो चलिए आज का जो पहला प्रशन देखिए आपके सामने आपर यह रहा ध्यान से देखिएगा और सब लोगे आपर जब आप जो देने का ए उस्थ जो अपकी कैसी थी समतावादी डास तो दास रम तो हड़पा में थानी जाती आधारत भी जो है क्ला स्मतावादी कौश्ण देक्षिए को कौन से कथन सही रॉप्पा आपकव क्या हो जाएगा कि धुर्ट हुँ कि इत बेलदान के लिए उन्हेंगे जाना जाता था बिल्कुल सही बात है एसा बिल्कुल गदलत बात है कौन सा कथन यहां पर सही आपको यह बताना है गाया उनका पवित्र पसू था अगर अगला कोशन देखे ग़ा रहा है कि निम्लिकित मेंसे कौन सी चीज सिंदुगाटी की खुदाई में वारिजिक और आर्थिक विकास का दो तक है वारिजिक और आर्थिक विकास का दो तक है तो साथ जाद रखेगा भाई वारिजिक की बात हो रही है तो मोहरे जो है सिंदुगाटी की खुदाई में इसके ये एकी मचन में कुछन है सबसे पहले खो जाए सेर में जुए रखे सकते हैं ठीक है इसके लिए अगर हम बात करते हैं किला ये भी मिला था सिखर रहित मंदिर इस ये जो चीज है नहीं पाई गए थी वए सिखर रहित मंदिर जो है नहीं मिले थे तो आप्स नमबर डी साथ हो यहां पर जो है करेक्ट हो जाएगा अगला कोशिन देखें आपसे कह रहा है हरपा सबसा जो आपका किस वर्थ खों जा गया था सबने को पताती हो जाएगा चलिए उसके जबाब देती हो उचलेंगे हम सब्साऻी चब्द्वाब करते है तो 66 का सही को जाएगा 1921 भी में किसने खोजा था अभी मैंने आपको बताया भी हडपा सवेदा की खोज जो है राय बहादूर दयारम सहानी यह याद रखेंगे इन्होंने इसकी खोज की थी यह कई आपके एक्जाम में आ चुका है अगला कोशन देखिए आप से यहां पर क्या पुछा गया ध्या जाएगा भई जाले भई जाले भई कोशन बर साथ की अगरम बात करते हैं तो साथ नमबर कोशन में आपको हो जाएगा भी आपस नमबर बी वाला पत्थर वरिक्ष और जानुवर इनकी पूजा साबित होता है कि भई हिंडू धर्म के प्राचिन संस्क्रित के बीच जैव यहाँ से मिल था? इसका नबर आद एत करते हैं किसके बारे में? कट के बारे में में आपर राप्स-नमबर जो है करेक्ष हो घँएगा भई। प्रफिए लोथल आपका गुजरात में पड़ता है पॉइंट याद रखिएगा ठीक है यहां से मिला था तो आपस नमबर ए साथ यहां पर करेक्ट हो जाएगा अगला कॉशन देखिए आपसे यहां पर क्या पूछा गया है ध्यान से देखिएगा नमलिखित पालतु यहां पर याद रखिएगा गाय कह सकते हैं यहां पर करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखिए आपसे यहां पर क्या पूछा गया ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहां पर जवाब जो देने का प्रयास कीजएगा देखिएगे और सभी लोग बताते हो चलेंगे क्या पूछा गया है पूछा गया साती हो कि इन में से कौन सा सिंदु सहर जो बिना किला का बिना गड़ का था कोशन नम्बर 10 है फटा फट बताते हो चलेंगे इसका जो सही तराप क्या हो जाएगा देखते हैं किते लोग यहाँ पर जो है सही जवाब देते हैं तो भाई काली बंगन हडपा मोहन जोजड़ो यह चनहु दड़ो तो कोशन नम्बर 10 का जो सही तराप को जब चनहु दड़ो ठीक है मोहन जोड़ो के दच्छड में आपके यह उस्तिता इसकी खोज 1934 में हुई थी एन जी मर्जून दार जी ने इसकी खोज जो है की थी यह चीज़ याद रखेगा इन चारों बता इसची सिंदुगाटी सभेटा के विसेस्ता क्या थी देखते हैं कि तो लोग यहाँ पर जो है सही जवाब देते हैं प्रकृति की सक्तियों की पूजा वेवस्थित सहरी जीवन देहाती खेती है जाती आधारी समस्त्या तो ग्यार नमबर कोशन की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए सिंदुगाटी सवेदा की जो विसेस्ता थी वो आपकी थी वेवस्थित सहरी जीवन क्या था भई वेवस्थित सहरी जीवन जो है सिंदुगाटी सवेदा की विसेस्ता थी तो आपसर नमबर यहां पर जो करेक्ट हो जाएगा अगला कोईशन है मानो द्वारा उपयोग किया गया पहला धातु बताई कौन था मानो के द्वारा उपयोग किया गया पहला धातु पूछा गया है कौन सा था तो याद रखेंगे दूस्तों मानो द्वारा उपयोग किया गया पहला धातु कि इस परस्णिए वह जाएगा जब आप आप जो देतिए चलेंगे देवी मा की पूजह किसे सब्वंदित है चली उए तो अगर हम बात करते हैं देभी मा की पूजा के बारे में, तो भैई देभी मा की पूजा ही बिसिकलि आपका संबंदीत हैं सिंदुगाटी सब्र॑इता से तो सिंदुगाटी सब्र॑इता यहाँ पर इस से ताज है क्या थी प्रमुख विसे। कृषिंग पर विसेस ताज है क्या थी ?? तो option number देखिए आप पर नगर सब्विता अभी मिने था नगर सब्विता नगर यह सब्विता पक्की इटे पक्की मकानों की इटे यही सब जो है इसकी सिंदुगड़ी सब्विता की विसिसता है मेन तो option number A साथ यहाँ पर जो correct हो जाएगा ठीक है जितने लोग उने A सबसे बड़ा भवन आपका कौन सा अन्नागार या ठीक है अन्नागार यह धांन्यागार वी सब्वेटावी इसको बोलते है दो अन्नागार सबसे बड़ा भववन है. लोग विस्लाल इसनानागार पर टीक करके आ याद है तर वे बैद को कौै को अगला प्रफशन देखिए आप यहां पर क्या पूछा कि आदेखिक अनिम्द कुछषर विद्वन हड़ापस अभेता कि यह सबसे प्रसम खोज करता कौन थे तो यहां पर याद रखे दोस्तों दयाराम सहानी उनीस सो कीसिस भी में इसकी खोज की थी मैंने बताया था ना तो आपसर नमबर डी साथ हो यहां पर जो करेक्ट हो जाएगा ठीक है जितने लोग ने आपर डी जवाब दिया है वो लोग यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे अगला कोशन देखिए आपसे आपका कहां पेस्तित है बहुत ही बड़ी है कोशन है फटा फूर बताते हूं चलिएगा काली बंगन जो आपका कहां पर रवस्तित है देखते है किते लोग यहां पर जो सही जवाब देते हैं काली बंगन की बात हो रही है बही तो बही काली बंगन जो है नाम से थोड़ा सा यहां पर एक आइडिया लगा लिजिए रास्थान में घगर नदी के किनारे यह उस्तित है नाइनटीन फिप्टी थी में इसकी खोज हुई थ अगला कोशन देखे आपसे हां पर क्या कहा रहा है हडपावासी किस सुवस्था के उतपादन में अगरडी थे सबी लोग फटाफट जवाब जो देते हो चलिएगा इसका जो सही तरब का क्या हो जाएगा पनाधी जवाब देखते हैं किते लोग यहां पर सही जवाब दे निमलिकित में से किस द्रव्यका उप्योग हडपा काल की मुद्राओं के निर्माड के मुख्यरोप से किया गया था बिस नमबर कोईशन है फटाफट जवाब जो देती है चलेगा आपि मैं बताया था इसके बारे में तो टेरा कोटा बिल्कुल सही बात है पर टेरा कोटा जितने लोग जवाब दे रहे है भई टेरा कोटा यहाँ पर जो आपन पर जो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा ठीक है आग में पकी होई मिट्टी होती ठीक है तो आपिसम नमबर यहाँ पर यहाँ पर जोगर्प हो जाएगा अगला कोशन लेखिए ए म मै यहाँ आजप तो याद रखेगा बई पाकिस्तान क्योंकि पहले तो पाकिस्तान भारत में था तो आपस नमबर D साथ हो यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा ठीक है आगला कोश्चन देखे आपसे आपर क्या कहरा है कि सिंधु अर्थ विवस्था की ताकत क्या थी वही सिंधु और विवस् रर्ष में श्रकी ताकत पूच्छा थे दीर। सबसे प्राचीन सभीता का नाँ बताओ, इन चारो आपसनों बताओ, सबसे प्राचीन सभीता कहां किये वई, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, सबसे प्राचीन सभीता जो है, मेसो पोटामिया की है, ठीक है, उसके बाद मिस्री की सभीता है, उसके बाद आपकी यहाँ सिंदुगाटी सब बिता आता है, फिर माया सब बिता आता है सबसे प्राइचिन आपके आपके आपड़ मेसो पोटाम या साथ हो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा अगला कोईशन देखें आप से कह रहा है नेमलिखित में से आ रहा है तो इस प्रश्ण का जो सही तरह क्या हो सकता है तो अगर हम बात करते हैं कोशिश नुबर 25 के बारे में तो यहां पर देखिए हडपा ठीक है यह अपका पाकिस्तान में हो से जब कि काली बंगन रास्थान में लोगतल गुजरात में है ठीक है आलंगीर की बात करते हैं तो आपका यह मेरत उत्तर परदेश में तो यह सब आपका भारत में है जब कि हडपा की बात करते हैं तो यह जो आपका पाकिस्तान के मांट गोमरी जली में वस्ती थे रावी नदी के तट पर अगला कोईशन है सिंदु घाटी सवेता के लोग किसकी पूजा करते थे लोग जो है किसकी पूजा करते थे बिश्णू इंदर पसुपति या वायुदेता तो भाईया पच्ची 26 अमबर कोईशन है सब लोग बताते हो चलेंगे इसके उस तरह आपको हो जाएगा भाईया ऑप्स नमबर भी पसुपति अभी मैंने पहले या दूसरे कोईशन में वेता है था पसुपति की पूजा करते थे जहाँ पर असत्यकतन की पहच्चान करना था तो ऑप्स नमबर भी यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा सही मिलान करना भी मोहन जोदरो इसकी अगर हम बात करते हैं तो भाईया यह हो जाएगा विसाल इस नानागार यहां से प्राप्त हुए थे ठीक है हडपा की अगर हम बात करते हैं तो हडपा से जो है यहाँ पर पुजारी की मूर्ती जो है प्राप्त हुई थी काली बंगन की अगरम बात करते हैं, बहुत इंपोर्टन है, जुते हुए खेत के निसान यहाँ पर काली बंगन से प्राथ हुए थे, और लोथल की अगरम बात करते हैं, तो बंदरगाह, लोथल से बंदरगाहों की प्राथ हुई है, तो यहाँ पर मिलान हो जाएगा भई, 4 4132 किस में आ रहा है जी? Option number A में आ रहा है तो A वाला option जो यहाँ पर correct हो जाएगा Sindhugati Sabita के सहरों की गलियां कैसी थी भई? Sindhugati Sabita के सहरों की जो गलियां है कैसी थी? तो साथ हो याद रखेगा इनके सहरों की जो गलियां है चौड़ी थी और सीधी थी ठीक है? Sindhugati Sabita के जो गलियां थी बिसिकली चौड़ी थी और सीधी थी तो option number A साथ हो यहाँ पर जो गरेक्ट हो जाएगा ठीक है? अगला question की कह रहा है कि निमलिकित में से किस नदी के किनारे हडपा और मोहन जोद्रों के आवसेस पाएगे भाई किस नदी के किनारे जो है हडपा और मोहन जोद्रों के आवसेस है आपके पाएगे सब लोग बताते हैं चलिएगा इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा question number आपका 29 दिया गया है जवाब दिखे आना शुरू हो गया तो उन्तिसका जो सही तराप हो जाएगा भई रावी और सिंदू ठीक है ऑफसर नमबर डी यहाँ पर कर जाएगा रावी और सिंदू से जो इस प्राइगे सवसेस तो आपसर नमबर जितरों यहाँ पर जवाब दिया है डी वाला वो लोग यहाँ पर बिल्गुल करेक्ट हो जाएगे अगला कोईशन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया ध्यान से देखिएगा और सब लोग यहाँ पर जवाब देने का प्रयास कीजिएगा वे सिंदू घाटी सवेदा की लिपी बताई क्या है सिंद करते हैं 30 में तो आपका अग्यात अभी तक इसकी लिपी जो है अग्यात है तो आपसे नम्बर सी साथियो यहाँ पर जो हो जाएगा अगला कोशन देखिए आपसे कह रहा है मोहन जोडरो में सबसे बड़ा इमारत बताई कौन सा है सबसे बड़ी इमारत की बात हो रही है फटाफट बताती हो चलिएगा 31 का जो सब्सक्राइब क्या हो जाएगा अभी थोड़े पहले मैं बताता है सबसे बड़ा भवन सबसे बड़े इमारत कौन सी अन्नागार है ठीक है मोहन जोरो क्योंकि हडपा के छेन ना गरोगे वराब मोहन जोरो का एक अन्नागार है तो गया पर जवाब जो देने का प्रयास कीजेगा विसाल इसनानागार पाया गया था बतीस म्दार में जवाब जोरो देती कहां पर। विसाल इसनानागार अन्नागार यह सब मोहन जोरो है और सबसे बड़ा जो था वह आपका अन्नागारी है ठीक यह जी याद रखेगा चले भई अगला कोशन देखिए आप से हापर क्या पूछा किया ध्यान से दिखेगा देवी माता की पूजा संबंदित है किस सब्वेता से भई देवी माता की पूजा जो किस सब्वेता से संबंदित थी तो option number C साथ हो यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा ठीक है अगला कोशन आपका कहरा है कि सिंदु घाटी सब्वेता का बंदरगा पता ही कौन सा भई सिंदु घाटी सब्वेता का जो बंदरगा है वह आपका कौन सा है सब लोग 35 का जवाब जो देती हो चलें टेक केर जय हिन जय भारत अन्यवाद आप सभी का इससमें जुदने के लिए